ओम शांति ओम शांति ओम शांति और जो चीज हमारे अंदर नहीं है उसे हमें परमात्मा से लेने की कुशिश करनी है अगर मेरे अंदर प्यार नहीं है तो परमात्मा से वो चीज क्योंकि वो प्यार का सागर है अगर मेरे अंदर शांती नहीं है तो परमात्मा शांती का सागर है जैसे वरप के पास बैटने से हमें ठंडा कन्बो होती है सागर के किनारे बैटने से हमें ठंडा कन्बो होती है आग के पास बैटने से हमें गरम अन्बो होता है ऐसी परमात्मा गुडों और शक्तियों का सागर है श्रोलत है उसके पास बैटने से वो सारी चीजे मेरे अंदर ट्रांसफर होती है बट connection अमारा अच्छा होना चीए अगर अमारा connection और relation अच्छा है तो वो चीज हमारे अंदर transfer होती जाती है और हम अपने अंदर गुड़ों और शक्तियों का अन्धो करते हैं और फिर कोई भी समस्या हमें समस्या नहीं लगती है कोई भी परिस्तितियों उससे निपटने का तरीका है साहस अगर अमारे अंदर भै आ गया जैसे यह कोविद 19 चल रहा है तो अगर मेरे अंदर भै आ गया तो उस चीज को हम फेस नहीं कर सकते पार नहीं हो सकते अगर हम निर्भय होके उस परमात्मा की याद में रहें कि नहीं मैं परमात्मा की छत्रचाया में सुरच्छित हूँ मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड सकता मुझे कुछ नहीं हो सकता इस आतम विश्वास से अपने को भरने से मेरे अंदर वो परमात्मा की शक्तियां आती हैं और हर परिश्चिति से निपटने का मेरे अंदर एक पावर आती है और हम उस परिश्चिति से पार हो जाते हैं तो ऐसे हम परमात्मा से समंध जोड़कर अपनी सभी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं ओम शक्ति